देश भर में अनलॉक वन के चलते सभी आवश्यक सेवाओं और स्थानों का संचालन वापस शुरू किया जा रहा है। इसी कड़ी में देश भर के कई मंदिरों को भी खोला जा रहा है। वहीं कुछ राज्य ऐसे भी हैं जिन्होंने फ़िलहाल मंदिरों को खोलने की इजाज़त नहीं दी है। ऐसे में जैन समाज के लोगों ने मुख्यमंत्री Ashok Gaholt से दिगंबर जैन मंदिरों को शीघ्र ही खुलवाने की मांग की है। समाज के लोगों का कहना है कि Jaipur की लगभग हर कॉलोनी में जैन मंदिर स्थापित है, लेकिन वे मंदिरों में पूजा अर्चना के लिए नहीं जा पा रहे हैं। ऐसे में पूरी सावधानी का ध्यान रखते हुए उन्हें मंदिरों में पूजा करने की अनुमति मिलनी चाहिए।
जैन समाज की ओर से हमारे राज्य के मुख्यमंत्री माननीय अशोक जी गहलोत से हमारा अनुरोध है कि जैन समाज के सभी मंदिरों को जल्दी से जल्दी खोला जाए। जैसा कि लॉकडाउन चल रहा है और आप सभी लोग परिचित है कि जैन संत और जैन श्रद्धालु अनुशासित रहने में विश्वास रखते हैं, तो हम हमारे चूँकि जैन समाज के मंदिरों का एक सिस्टम होता है, Jaipur की प्रत्येक कॉलोनी में जैन मंदिर आपको मिल जाएगा और हर कॉलोनी में 100 से 150 परिवार, 200 परिवार है, तो हम आराम से हमारा अनुशासन मेंटेन कर सकते हैं। जैसे कि सरकार ने जो भी निर्देश गाइडलाइन दी है, जैसे कि हाथ धोते रहना है, सोशल डिस्टेंस रखना है, घंटी नहीं बजाना है, मूर्ति को नहीं छूना है, तो इस तरह से ये सारे निर्देशों की पालना जैन समाज आराम से कर सकता है। चूँकि जैन बंधुओं का बिना देव दर्शन के खाना भी निकालते, ऐसा उनका नियम है, लेकिन चूँकि इसलिए महत्वपूर्ण अभी जो परिस्थितियाँ चल रही थी और हमारे साधु संतों ने भी हमारे को अलाउ कर दिया, इसलिए हमने हमारे साधु संतों के ऑनलाइन उनके दर्शन करके, उनके पूजा पाठ करके, अर्चना करके और घरों में हमने आराधना रखी। लेकिन अब बहुत समय हो गया है, आपने जब सारे मार्केट, होटल्स वगैरह सभी खोल दिए, तो हम आपसे यही निवेदन करते हैं कि जैन मंदिरों के खोलने से कोरोना के बढ़ने में ऐसा कोई भी वो, वो नहीं होगा। कोरोना के उल्टा रुकाव भी, ठहराव भी आएगा और सारे निर्देश और जो अनुशासन वगैरह है वो सारे जैन श्रद्धालु।